So hardly some hours are left when you will see your first paper in your hands. मुझे पता है कि अभी बहुत डर लग रहा होगा, ऐसा लग रहा होगा कि कुछ भी नहीं पढ़ा करके। एक लाइन है, अ, हिंदी में, मैं CA Foundation से उसको गुनगुनाता हुआ आया हूँ, बहुत बार मैंने उसको रिपीट रिपीट करके खुद को बोला है और उसी की वजह से मेरे CA के Exams जो है फर्स्ट अटेम्प्ट में निकले हैं। तो ये लाइन आप हमेशा याद रखना, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे की प्यास बुझाने कुछ समंदर चला आएगा। यूँ थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, यूँ थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। अभी ऐसी फीलिंग है कि भैया मैंने पढ़ बहुत कुछ रखा है, क्वेश्चन सॉल्व कर रखे हैं, कॉन्सेप्ट्स एकदम बाय हार्ट कर रखे हैं, लेकिन आईसीएआई का बाउंसर पेपर आ गया तो क्या करूंगा, या फिर जो मैंने पढ़ रखा है वही आया और मैंने सिली मिस्टेक्स कर दी तो क्या होगा। ये जो डाउट्स हैं, ये जो अंडर कॉन्फिडेंस है, बस इसी को तुझे अभी काबू करना है। क्योंकि मुझे पता है बेटा, तूने एक दिन, दस दिन, पंद्रह दिन इस Exams के लिए प्रिपरेशन नहीं किया हुआ है। पिछले एक डेढ़ महीने से तू लगा हुआ था उन किताबों के पीछे। इतना तो तूने क्लास इलेवन ट्वेल्थ में भी नहीं पढ़ रखा था जितना तूने इन CA Exams को दे दिया है। बस अभी एक ही चीज की कमी है जिससे तुझे दूर रहना है, वो है अंडर कॉन्फिडेंस। Because एक सेल्फ बिलीफ होता है ना, एक सेल्फ रिलायंस होता है कि यार हाँ मैं कर लूंगा करके, वो फीलिंग ही ये Exams को क्रैक करने में बहुत मदद करती है। मुझे आज भी याद है, CA Inter हो गया, CA Final हो गया, फिर CA Foundation Exams हो गया। वो जो पहला पेपर होता है आपका, जनरली accounts का होता है या फिर CA Final पर एफआर का होता है, अगर वो पेपर आपका अच्छा जाता है ना तो एक रिदम सेट होता है, एक अंदर से कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है कि मैं अगले Exams भी अच्छे से करूंगा। लेकिन अगर तुमने पहले Exam के पहले खुद को ऐसा बोला कि यार शायद इधर उधर का आ गया तो ये तो गलत बात है ना। तो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा जिस पर तुमको फोकस करना चाहिए वो है हाँ मैं कर लूंगा। बोलते जाओ खुद को, खुद को बार बार गुनगुनाओ। कल सुबह पेपर पढ़ने से पहले पांच मिनट का ब्रेक लेना, वो क्वेश्चन रीड करने के पहले, और बस कुछ भी नहीं सोच के वो चुपचाप बैठ जाना Exam हॉल में। सारी चीजें एक साइड और तुम्हारी आंखें बंद होनी चाहिए और तुम खुद को बस यही बोल रहे होंगे कि पेपर जैसा भी आएगा मुझसे बन जाएगा, मैं कर लूंगा, पेपर जैसा भी आएगा मैं कर लूंगा, मैं कर लूंगा, मैं कर लूंगा। And mark my words, paper कैसा भी आए तुम बहुत अच्छा पेपर देने वाले हो, तुम्हारा पेपर बहुत अच्छा जाने वाला है, तुमने जितना पढ़ रखा है वही Exam में आने वाला है और तुम एग्जम्पशन स्कोर करने वाले हो। ये बिलीफ रखो, मुझे पता है तुम्हारा पेपर बहुत अच्छा जाएगा। बस नेगेटिविटी से दूर रहना, अच्छे से पेपर देने जाना, Exam सेंटर कोशिश करना कि यार आधा घंटा पौन घंटा पहले पहुंच जाऊं, because पहला पेपर होगा, हो सकता है डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाए। जो भी चीजें, अगर मान लो कुछ नेगेटिव चीजें भी आपके आसपास हो कि यार मान लो आपका Exam टिकट इधर उधर हो गया या फिर आप किसी वजह से लेट पहुंचे Exam सेंटर पे, या फिर कोई भी नेगेटिव ऐसी चीज होती ना, तो उसको ऐसे अनलकी वाला कोट मत करना, ये गलत बात है कि यार अनलकी हो गया अब तो मेरा पेपर खराब ही जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। तुम्हारा बेस्ट पेपर जाएगा, मेरी सारी विशेष तुम्हारे साथ है, ऑल the best. बस अब कमेंट सेक्शन में जाके लिख दो कि भैया इस अटेम्प्ट में मेरा पेपर बेस्ट जाने वाला है और मैं अगले लेवल के लिए प्रिपेयर करने वाला हूं। मेरी सारी विशेष तुम्हारे साथ है, तुम भी अपनी विशेष खुद के साथ रखो, मम्मी पापा की ब्लेसिंग्स लेकर जाना, जिस भी गॉड में आप मानते हो उनको थैंक यू बोल के जाना, बस उनको यही बोलना कि भगवान मुझे वो ताकत देना कि मैं इस पेपर में अपना बेस्ट दे पाऊँ। बाकी सब कुछ ठीक होगा। Bye bye, take care, see you in the next video.